नमस्कार दोस्तों, matrimonial Cases सबसे आसानी से कैसे खत्म कर सकते हैं, क्या तरीका अपनाएँ जिससे matrimonial Cases आसानी से खत्म हो जाए? क्योंकि अगर ये तरीका नहीं अपनाते हैं तो फिर आप लड़ते रहिए, पूरी लाइफ लड़ते रहेंगे, आपको हासिल कुछ नहीं होगा। फ्रेंड्स, matrimonial Cases कभी भी किसी एक की गलती से शुरू नहीं होते हैं। जो भी मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स हैं उसमें हस्बैंड वाइफ दोनों का इक्वल रोल होता है, कभी किसी का ज़्यादा हो जाता है, किसी का कम हो जाता है, और उनसे कम रोल उनके फैमिली मेम्बर्स का भी नहीं होता है, दोनों साइड के। अगर थोड़ा सा बुद्धिमानी दिखाएँ तो परिवार टूटे नहीं, लेकिन दिखाएँ क्यों? तो फ्रेंड्स, जब भाई matrimonial Cases शुरू होते हैं तो वाइफ की तरफ से तीन केस रजिस्टर कराए जाते हैं, हस्बैंड की तरफ से भी एक दो केस किए जाते हैं, और एट लास्ट आप चाहे ट्रायल कोर्ट में हैं, चाहे आप हाई कोर्ट जाएं, चाहे आप supremecourt जाएं, एडवोकेट से लेके जज तक का ये प्रयास होता है कि इनमें कैसे करके सेटलमेंट हो जाए, किसी बात पर समझौता हो जाए। क्योंकि भैया इस केसेस का जो लास्ट और सबसे अच्छा विकल्प है वो है मीडिएशन, समझौता ही। समझौते के आधार पर ही कार्रवाई को ख़त्म किया जाता है, अदरवाइज आप पूरी लाइफ लड़ते रहिए। और समझौते के लिए किसी भी केस में, मीन्स वाइफ ने Fir रजिस्टर कराई है, मेंटेनेंस का केस किया हुआ है, डीवी का केस किया हुआ है, किसी भी केस में आप समझौते के लिए अगर तैयार होते हैं तो आप अगर ऑनरेबल highcourt पे जाते हैं तो भाई मीडिएशन सेंटर आपको भेजा जा सकता है, वहाँ जाके आप बैठ के बातचीत कीजिए। प्रोफेशनल मीडिएटर्स होते हैं जो आपको हेल्प करेंगे कि आपके बीच में जो भी विवाद है वो कैसे सुलझ जाए, और वो सबसे आसान तरीका होता है। अगर केस ऐसा है कि भाई जो आपको supremecourt जाना पड़ सकता है, मीन्स बहुत से मैटर ऐसे ऐसे ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस वगैरह हैं कि किसी एक स्टेट में वाइफ रहती है, किसी दूसरे स्टेट में हस्बैंड रहता है, तो भाई उस सिचुएशन में केस ट्रांसफ़र करवाने के लिए एक स्टेट से दूसरे स्टेट में supremecourt जाना पड़ता है। तो वहाँ भी जाने के बाद सिचुएशन ये होती है कि ऑनरेबल supremecourt भी यही प्रयास करती है कि भाई मीडिएशन सेंटर जाइए और बैठ के अपने मामले को आसानी से तय कर लीजिए। प्रोफेशनल मीडिएटर्स आपकी हेल्प करेंगे ताकि आपका मामला पूरी तरह से आसानी से खत्म हो जाए। मेरे समझ से भी सबसे बेहतर विकल्प यही होता है। मैं खुद ये प्रेफर करता हूँ, जो भी matrimonial Cases अगर आते हैं मेरे पास तो उनमें यही प्रेफरेंस होती है मेरी कि कैसे करके भी इन दोनों के बीच में जो भी विवाद है, मैं किसी के साइड से भी अपीयर हो रहा हूँ, चाहे हस्बैंड के साइड से चाहे वाइफ की साइड से, सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस यही करता हूँ कि उनको सजेस्ट करता हूँ कि भाई आप अपने केसेस, यही एक तरीका है कि बैठकर बातचीत करके ही सुलझा लीजिए। Within court, out of court, जहाँ भी हो सके आप सेटलमेंट कर लीजिए, अदरवाइज आप लड़ते रहेंगे, आपकी पूरी लाइफ स्पॉइल हो जाएगी, आपको कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है।
और मेरा ही नहीं, मैक्सिमम एडवोकेट्स का भी, जजेस का यही प्रयास होता है कि कैसे करके भी इन दोनों में सेटलमेंट हो जाए। मीन्स साथ रहना है तो ठीक है, अदरवाइज नहीं रहना है तो भी आप जो भी कुछ चाहें आप कंडीशन तय कर सकते हैं और उनके आधार पर सेटलमेंट कर लीजिए, ताकि कम से कम जितनी लाइफ ख़राब हुई, जितना समय ख़राब हुआ हुआ आगे ना होने पाए। तो फ्रेंड्स, जो मेरी सजेशंस है matrimonial cases में यही है कि आप मीडिएशन सेंटर जाइए और वहाँ जाके सब कुछ तय कर लीजिए। बेहतर है कि आप ऑनरेबल highcourt में ही जो भी आपके केस हों उसमें ही एक पिटीशन फाइल कीजिए, एक रिट में अगर है तो रिट फाइल कीजिए और वहीं से मीडिएशन सेंटर के लिए प्रेयर करके दोनों पक्ष इकट्ठे होकर बातचीत कर लीजिए और अपना केस जो है वो आसानी से मीडिएशन के थ्रू सेटलमेंट करके और ख़त्म करवा लीजिए। दोनों के लिए, हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए मेरी एडवाइस है कि ये सबसे बेहतर विकल्प है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखें। ऐसी जानकारी वाले वीडियोस इस चैनल पर अपलोड किए जाते हैं और आगे भी आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।